मेडिसिन के बारे में जो काम करती है आपकी मस्कुलर एट्रोफी पे, मसल्स के एठन पे या जहां पर एठन आय मसल्स में काफ मसल्स हो गई, थाइस की मसल्स हो गई या आपकी ऑल अवर बेड, बाड़ी के अंदर अगर एठन बनी वे रहती है, स्पाजमॉडिक अफेक्शन रहता है अकर जाती है मास पेशिया, काम करने में बिलकुल टाइटनेस मैस हो जाती है, जब भी अटेक आता है, आपको एठन का, तो पूरा लेग, पूरा हैंड्स या पूरी बोडी में एठन बनी रहती है, लंबे समय से, तो वहां काम करती है खास होमेपथिक मेडिसन, ये मेडिस ये बनाई जाती है, तो दोस्तो शुरू करते है, स्वाय अफेक्शन, मेडिसन का कहां कहां है, किस हिसाब से काम करती है, और किस पर्सन में ये पूरी तरीके से, completely, एठन को, स्पाज्मोडिक अफेक्शन को पूरी तरीके से क्योर करेगी, तो वीडियो को प्लीस लास तक दिखिएगा और शुरू करते हैं दोस्तों नमस्कार दोस्तों मैं अमरोत्र अभिशेख आपका फिर से स्वागत करता हूं अपने हमेपेथिक यूट्यूब चनल पर तो आज हम बत कर रहे हैं क्यूपरम मैटालीकम के बारे में क्यूपरम मैटालीकम एक ऐसी मैडिसिन है जो लेग में और बोडी में कहीं पर भी तो वो किस तरीके से आपकी पुराने से पुरानी बिमारी जो एटन की बिमारी है जो गठिया की बिमारी है जो वाद की बिमारी है उसे किस तरीके से दूर करती है तो दोस्तों शुरू करते हैं देखें क्यूपरम मैटालीकम बहुत ही कौमन सी मेडिसिन है, लेकिन बहुत खास स्फेर अफेक्शन है, इसका ये काम करती है, तामे से बनाई जाती है और ये काम करती है आपकी बोडी के अंदर जो कमी हो जाती है और उसकी वजह से आपकी काफ मसल्स जो एठ रही थी स्पास्मोडिक अफिक्षन आया है एठन आ गई है मसल्स जो है वो एकदम क्रैम की तरह फील आ रहा है कि बिनकुल कड़क हो चुकी है ये स्टार्ट होता है पेशन्ट के अंदर स्पास्मोडिक अफिक्षन इसका की स्टार्ट है और किस तरह के से आइडन्टीफाइच करें कि हम इसे पैचान सकें या इस रोगी को पैचान सकें कि ये क्यूप्रम मैटालिकम का ही पेशन्ट है तो क्यूप्रम मेटालिकम के पेशेंट को देखने पर फिजिकल इगर हम देखते हैं कि इसे पेशेंट को तो देखने पर आपको दिखाए देगा कि blue discoloration of his lips उसके जो लिप्स होंगे, वो blue discolorations होंगे, यानि कि नीले पड़े वे रहेंगे, आप जैसे तामे का बरतन देखते हैं कहीं पर भी, तामे का कोई भी सामान देखते हैं, तो कहीं न कहीं उसके चारो तरफ पानी टच हो जाने पर, या वेदर के एसाब से, नीला पर अच्छा देखने को मिलेगा या फिर आपको दाव धबें बहुत सारे दिखाई देंगे पेशिंट्स पे स्वेलिंग इंक्रीजेज होगी फेस पे चहरे पर सूजन दिखाई देगी साथ में तो यह एक क्लियर अफिक्षन है क्यूप्रम मेटालिकम के पेशिंट का आप अब्जर्व कर सकते हैं उसे देख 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 करते हैं दोस्तों उसके हैड की सर की बात करें तो सर खाली पन म रहें की और दर्द भी मैसूस होगा स्वेलिंग सी मैसूस होगी उसे हैड बात करते हैं उसकी आखों की आंखों में एक जर्द स्मॉल स्वीट पैं यानि 것으로 ऑना रहने वाला नीडे मीठा मीठा दर्द उसकी आंखों में होता रहें गा और आखें एकदम चमकती भी दिख़ वो यही बोलेगा कि मुझे हमेशा जो है आंकों में खुझली सी या दर्द सा मैसूस होता रहता है और ऐसा लगता है कि गरम हो रही है आंके आंकों को गुमाने पर टच करने पर या आख नॉर्मल भी अगर कॉटन क्लॉट से भी अगर क्लीन करने तो भी उसे तेज दा दोगा और यही दर्द की टेंडेंसी पूरी बोडी में बनीविड़ेती है हिलने डुनने पर मुवमेंट पर या टच करने पर इवन दा सॉफ्ट की सिंटमस हैं जहांसे हम फखड़ सकते है कि यह पेशन जो हे हुग कॉपरय से बनने वाली खास होमबविदिक मेडेशिंस क्युपर मेटालिकुम का है अगर बात कर से माॉत की, माॉत में हमेशा क्युपर मेटालिकूम के पेशन को एक थिक लार बनी भी रहती है यानि कि एक मौटी सी लार की लेर रहती है उसे हमेशा यह लगता है कि चिकना चिकना मेरे अंदर मूँ में हमेशा बना रहता है मैं कुछ भी खाता हूँ टेस्ट आने से पहले मेरे अंदर इतनी लार सिक्रेट हो जाती है या वो patient जब रात को सोता है तो उसके मुझसे लार निकलती ही रहती है इतनी लार फॉर्मेशन होती है patient को और ये patient बात करते वक्त, नॉर्मल बैठे रहते वक्त हमेशा अपनी tongue को snack की तरह बाहर निकालता है और अंदर लेता है ये जो tendency है, blue discoloration पाया जाएगा lips के चारों और या lips के edges पे तो ये जो tendency है ये है cupram metallicum और cupram metallicum हमेशा अपने pain को mouth में एक छोटा सा मीठा सा दर्द all over the skin affections यानि कि पूरी body में कहीं पर भी मीठा दर्द हमेशा उसे बना रहता है आंकों में ले लें, mouth में ले लें तो ये जो tendency है ये हर system को affect कर देती है ये हर system पर ये tendency के sign and symptoms दिखाए देंगे दर्द होगा जो touch करने पर affected होगा small soft touch भी उसे बरदाश नहीं होगा और movement way, easily movement करने पर, इदर उदर गुमने पर, बैठने पर उसे हमेशा जब भी organ को use करेंगे उससे दर्द बनेगा blue discrimination पाये जाएगा और snack की तरह अपनी tongue को बहार निकालना अंदर लेना ये tendency पाय जाती है lecasis में भी ये tendency होती है बट उसके बाद क्यों प्रमेटलिका टंग का paralytic attack आना अगर उसकी जीब paralytic attack हो चुकी है यानि की paralysis of the tongue की condition है और अगर sign and symptoms देखने को मिल रहे हैं आपको कौन से sign and symptoms movement पर pain होना slight movement, slight touch, even the soft touch पर भी उसको pain हो रहा है, blue discolation है history है conversion की spasmodic affection हो रहा है, हर body का हर muscles जो है वो pain कर रहा है एठन भरावा दर्द मैसूस हो रहा है और उसकी जीब जो है वो लगवा ग्रस्त हो चुकी है या उसमें लगवा का attack आया है जीब में लगवा का attack आना, साथ ही साथ हकलाना क्योंकि जब भी जीब में लगवा का attack आएगा यानि कि जीब टंग की muscles प्रॉपर वे में वर्क नहीं करेगी तो जब भी वर्ड बोला जाएगा तो वो प्रॉपर साउंड के साथ नहीं movement करेगी तो हकलाना बनावा रहेगा तो हकलाने पर भी हकलाने के साइने स्म्टम से भी क्योपरम मेटालिकम is the best medicine क्यों क्योंकि अगर स्म्टम मेच हो जाते हैं all over the medicines को ले करके यह जो साहिने स्म्टम से इस सारे क्योपरम मेटालिकम में तेखने को मिलते हैं अब हम बात करते हैं abdomen की पेट में इस्टमक में जैसे ही पानी पीता है पेशेंट उसे गड़गड़ा हाट की आवा जाती है पीते वक्त भी गड़गड़ गड़गड़ आवा जाती है यहनकि जब वो internal layer आया उसे और यह sound उसे feel होता है पानी पीते वक्त हिचकी बनी भी हिचकिया चलती रहती है chronic high cuff की condition रहती है साथ में उसे पेट में भी एठन वाला अकड़न वाला दर्द बना रहता है वो कभी ज़्यादा हो जाए यह कभी soft दर्द बना हुआ रहता है लेकिन अकड़ा सा दर्द और हिचकी आना और पानी पीता है वक्त जो उसके sound में मैसू ब्लैक डार्क ब्लैक कलर का स्टूल होगा और मरोडी वाला दर्द हमेशा एठन वाला दर्द दूरिंग पासिंग स्टूल महसूस होता है constipation रहेगा pattern रहेगी जब भी स्टूल पास आउप करेगा कि दर्द रहता है मुझे ऐसा लगता है कि पूरी मसल्स जो है ना मरोड खा रही है और बिल्कुल ब्लैक अस्टूल निकलेगा तो यह जो condition है यह क्योप्रमेटालिकम की है फिमेल में maturation cycle आपको time के बाद दिखाई रहती है यानि कि जिस दिन maturation cycle आनी है उन से 5-7 दिन बाद ही maturation cycle आती है और एक लंबे duration तक बनी रहती है during menses, after menses and before menses एक तेज अक्रन वाला lower abdomen pain हमेश्या female में बना रहता है लेकिन how to identify यह sinus symptoms दिख रहे हैं लेकिन you are related with them कि face पे blue discoloration होगा लार हमेश्या बहुत जादा बनेगी patient को हमेश्या बोटी में कहीं ने कहीं दर्द एठन वाला, अक्रन वाला, मरोडी वाला दर्द, spasmodic affection बना वा रहेगा और यह pen moment पे small soft touch पे भी even the cloth touch पर भी aggravate होगा यह pen और यह सारी condition थंडा पानी पीने से आराम महसूस करता है patient amelioratic condition उसमें आती है, थंडा पानी पीना मतलब सारे sinus symptoms में उसे आराम देता है, बात करते हैं हाथ परोगी तो every muscles, calf muscles होगी जो पिंडलियों की muscles होती है, वो होगी, body कोई भी muscles, वहाँ एठन बनी गएती है, condition है, यह उसकी हर muscles में देखनों मिलती है और यह spasmodic affection या यह एठन वाना दर्द, small joint से start होता हुआ, उसकी और पानी पीने से रिलीफ देती है, तो दोस्तों, extremities पे, हाथ पेरों पर, muscles पर, यानि कि हर ओर्गन पर spasmodic affection, एठन और इस सारी condition थंडा पानी पीने से, रिलीफ condition disorder होना, यह conversion का attack आना नहीं, निन में conversion आता है, और जब भी conversion आता है, उसको जो भी जाग बनता है मुझे, वो बहुत ही ज्यादा चिप चिपा सा जाग बनता है, और हमेशा मुझे अंदर, लार बहुत ज्यादा बनती है, और लार भी चिप चिपी, रात को तीन मजे के बा के के जो साइने सिंट्म से हो है, क्यूपरा मैटालिकम, तो दूस्तो यह थी क्यूपरा मैटालिकम की छोटी सी मैडिसन, बट इसके स्फेर फेक्शन बहुत ही अच्छा है, कन्वल्जन में, मिर्गी के दूरे पढ़ते हैं, और मिर्गी के दूरे स्पास्मोडिक मस्कूलर एक्शन जो इस मैडिसन का है, वो किसी और मैडिसन का नहीं है, तो दूस्तो फ्यूपरा मैटालिकम को यूज करें, यह इसकी प्रॉब्लम कब-कब बढ़ती है, यानि कि एग्रावेशन कब-कब होता है, तो एग्रावेशन मैंसस के टाइम पर, दूरी मैंसस, ब पानी पीने से, यह एक ही ऐसा सिम्टम है, जहां इसको हर कंप्लेइन में आरा मिलता है, मैंसस होने लगे, एठन आ रही है, पेट में जलन और यह थनदा पानी विया है, उसको नौर्मल से रिलीफ आ जाएगा, तो यह है क्योप्रमेटरीक, दूस्तों से यूज कैसे करना ह क्या है, तो प्लीफ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि नौटिफिकेशन आप तक है, तो डेली मैं लाइव आने की कोशिश करता हूं, तो प्लीफ लाइव शेशन को जरूर अटेश करें, और आपका जो भी सवाल है, रिगार्डिंट यूप्रम ट्राइव श्राइव श्राइव